नमस्कार फ्रेंड्स, स्वागत है आपका अपने यूट्यूब चैनल subhansh classes में। हम आपके लिए लेकर आए कक्षा कक्षा दस का अध्याय नंबर छः, हमारा पर्यावरण। क्लास दस का चैप्टर नंबर छः, फिजिक्स का चैप्टर नंबर छः लेकर आए हैं आपके लिए दोस्तों। यह वीडियो आपके लिए बहुत ही इंपॉर्टेंट होने वाला है दोस्तों, तो वीडियो को पूरा ज़रूर देखिएगा, बेल आइकन को ऑन कर दीजिएगा यदि आपने अभी तक नहीं किया, चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा दोस्तों। हम फिजिक्स की पाँच क्लासें आप पिछले पाँच अध्याय आपके पहले वीडियो में डाल चुके हैं दोस्तों। इस वीडियो में हम आपके लिए अध्याय नंबर छः हमारा पर्यावरण, हमारा पर्यावरण अध्याय नंबर छः इस टॉपिक में हम चर्चा करेंगे दोस्तों। इस अध्याय में आने वाले सभी महत्वपूर्ण प्रश्न भी करवाएंगे दोस्तों। <clears throat> पर्यावरण होता क्या है, पहला क्वेश्चन बनता है हमारा, पर्यावरण होता क्या है? हमारे आसपास का वातावरण जो हमें प्रत्यक्ष या अप्रत्यक्ष रूप में प्रभावित करता है पर्यावरण कहलाता है। पर्यावरण क्या होता है? जो हमारे आसपास का आवरण, जो हम देखते हैं, जो हमारे आसपास दिखाई देता है, जो हमें प्रत्यक्ष या अप्रत्यक्ष रूप से प्रभावित करता है, जो हमें प्रत्यक्ष या अप्रत्यक्ष रूप से प्रभावित करता है पर्यावरण कहलाता है। पारिस्थितिकी क्या होती है? पारिस्थितिकी क्या होती है दोस्तों? सर्वप्रथम इस शब्द का उपयोग रेटर ने किया था। किसने किया था इस शब्द का उपयोग? रेटर ने किया था। जीवधारियों पर पर्यावरण के प्रभावों के अध्ययन की शाखा को पारिस्थितिकी कहते हैं। किस जीवधारियों पर पर्यावरण के प्रभावों के अध्ययन की शाखा को क्या कहते हैं? पारिस्थितिकी कहते हैं दोस्तों। पारिस्थितिकी कहते हैं किसे कहते हैं? जीवधारियों पर पर्यावरण के प्रभावों के अध्ययन को की शाखा को पारिस्थितिकी कहते हैं। पर्यावरण के कारक, पर्यावरण के कारक क्या हैं दोस्तों? पर्यावरण के दो मुख्य कारक हैं, अजैविक अंश और जैविक अंश। अजैविक अंश क्या होता है दोस्तों? जल, वायु, वर्षा, ताप, नमी आदि। कौन कौन से होते हैं अजैविक अंश दोस्तों? जल, वायु, वर्षा, ताप, नमी। जैव अंश कौन से कौन से होते हैं दोस्तों? उत्पाद, उपभोक्ता, अपघटक आदि। जैविक अंश कौन से होते हैं दोस्तों? उत्पादक, उपभोक्ता और अपघटक। आपसे पूछ सकता है पर्यावरण के कारक लिखिए। पर्यावरण के कितने कारक होते हैं? दो कारक होते हैं प्रमुख दोस्तों। कौन कौन से? जैव, अजैविक और जैविक अंश। अजैविक अंश में क्या क्या आते हैं दोस्तों? जल, वायु, वर्षा, ताप, नमी। और जैविक अंश में क्या आते हैं दोस्तों? उत्पादक, उपभोक्ता और अपघटक आदि। पारिस्थितिकी तंत्र, पारिस्थितिकी तंत्र किसे कहते हैं? ये कितने प्रकार का होता है? पारिस्थितिकी तंत्र, इसमें निम्नलिखित दो घटक होते हैं। पारिस्थितिकी तंत्र में कितने घटक होते हैं? दो घटक होते हैं दोस्तों। एक अजैविक घटक, अजैविक घटक निम्नलिखित प्रकार का होता है दोस्तों। अजैविक घटक कितने प्रकार का? निम्नलिखित प्रकार का होता है दोस्तों। अकार्बनिक, कार्बनिक और भौतिक घटक। कितने प्रकार का होता है दोस्तों? तीन प्रकार का होता है, अकार्बनिक, कार्बनिक और भौतिक घटक। अकार्बनिक घटक क्या होते हैं दोस्तों? इनमें H2O और CO2, nitrogen, phosphorus, ammonia, लवण आदि सम्मिलित होते हैं दोस्तों। इनमें क्या होता है दोस्तों? H2O, CO2, nitrogen, phosphorus, ammonia आदि लवण सम्मिलित होते हैं दोस्तों। कार्बनिक घटक क्या होते हैं? इनमें कार्बो कार्बोहाइड्रेट, प्रोटीन, वसा आदि वृहद अणु सम्मिलित होते हैं दोस्तों। कार्बनिक में क्या होता है दोस्तों? इसमें कार्बोहाइड्रेट, हाइड्रेट, प्रोटीन, वसा आदि वृहद अणु सम्मिलित होते हैं दोस्तों। भौतिक घटक क्या होते हैं दोस्तों? मोस्ट इंपॉर्टेंट है आपके लिए भौतिक घटक। इसमें वातावरणीय कारक कारक जैसे वायु, जल, ताप, प्रकाश आदि सम्मिलित होते हैं। इनमें भौतिक घटक क्या होते हैं दोस्तों? इनमें वातावरणीय कारक जैसे वायु, जल, ताप, प्रकाश आदि सम्मिलित होते हैं। जैविक घटक नंबर दूसरा आया दोस्तों, जैविक घटक। जैविक घटक क्या होते हैं? इनमें विभिन्न जीवधारी सम्मिलित किए जाते हैं। इनमें विभिन्न जीवधारी सम्मिलित किए जाते हैं। निम्नलिखित प्रकार का होता है। उत्पाद, उपभोक्ता। चर्चा करेंगे उत्पाद के बारे में दोस्तों। उत्पाद क्या होता है? सभी हर एक प्रकाश संश्लेषित पौधे उत्पाद कहलाते हैं। सभी हर एक प्रकाश संश्लेषी पौधे उत्पादक कहलाते हैं। ये सूर्य के प्रकाश की उपस्थिति में पर्णहरिम की सहायता से पानी एवं CO2 द्वारा भोजन संश्लेषित कर लेते हैं। ये भोजन प्रायः मंड, प्रोटीन एवं वसा के रूप में संचित कर लेते हैं। सिक्स सी ओ टू प्लस बारह एच टू ओ प्रकाश, सूर्य का प्रकाश और पर्णहरिम की उपस्थिति में सी सिक्स एच बारह O six plus six O two plus six H two O. उपभोक्ता क्या होते हैं दोस्तों? उपभोक्ता जंतु भोजन की प्राप्ति के लिए पौधों द्वारा बनाए गए भोजन पर आश्रित होते हैं। उपभोक्ता कौन होते हैं दोस्तों? जंतु भोजन की प्राप्ति के लिए पौधे द्वारा बनाए गए भोजन पर आश्रित होते हैं, अतः ये उपभोक्ता कहलाते हैं। ये निम्नलिखित प्रकार के होते हैं दोस्तों। उपभोक्ता क्या होते हैं दोस्तों? जंतु भोजन की प्राप्ति के लिए पौधों द्वारा बनाए गए भोजन पर आश्रित होते हैं।
अतः यह उपभोक्ता कहलाते हैं। ये निम्न प्रकार के होते हैं दोस्तों। प्राथमिक उपभोक्ता। प्राथमिक उपभोक्ता क्या होते हैं दोस्तों? प्राथमिक उपभोक्ता प्राथमिक उपभोक्ता के जंतु सीधे पौधों को खाते हैं, अतः ये शाकाहारी होते हैं, जैसे टिड्डी, खरगोश। प्राथमिक उपभोक्ता कौन कौन से होते हैं दोस्तों? आपसे पूछ सकता है पेपर में। प्राथमिक उपभोक्ता के नाम लिखिए, किन्हीं भी दो प्राथमिक उपभोक्ताओं के नाम लिखिए, या प्राथमिक उपभोक्ता क्या होते हैं उसे समझाइए तथा दो उपभोक्ताओं के नाम लिखिए। तो प्राथमिक उपभोक्ता क्या होते हैं दोस्तों? प्राथमिक उपभोक्ता प्राथमिक उपभोक्ता के जंतु, प्राथमिक उपभोक्ता के जंतु सीधे पौधों को खाते हैं। ये क्या करते हैं दोस्तों? सीधे पौधों को खाते हैं। प्राथमिक उपभोक्ता के जंतु सीधे पौधों को खाते हैं, अतः ये शाकाहारी कहलाते हैं, जैसे टिड्डा और खरगोश। टिड्डा और खरगोश कैसे हैं दोस्ती दोस्तों? प्राथमिक उपभोक्ता हैं। द्वितीयक उपभोक्ता क्या होते हैं दोस्तों? इस प्रकार के उपभोक्ता शाकाहारी जंतुओं को खाते हैं। द्वितीयक उपभोक्ता क्या करते हैं दोस्तों? इस प्रकार के उपभोक्ता शाकाहारी जंतुओं को खाते हैं, द्वितीयक उपभोक्ता कहलाते हैं, जैसे मेंढक। द्वितीयक उपभोक्ता क्या होते हैं दोस्तों? इस प्रकार के उपभोक्ता शाकाहारी जंतुओं को खाते हैं, द्वितीयक उपभोक्ता कहलाते हैं। जो शाकाहारी जानवरों को खाते हैं वो द्वितीयक उपभोक्ता कहलाते हैं, जन मेंढक होता है। और जो सीधे पेड़ पौधे द्वारा बने हुए भोजन को खाते हैं वो प्रथम शाकाहारी कहलाते हैं दोस्तों, वो प्रथम उपभोक्ता कहलाते हैं। ये शाकाहारी होते हैं, जैसे टिड्डा और खरगोश। तृतीयक उपभोक्ता क्या होता है दोस्तों? तृतीयक उपभोक्ता, इस प्रकार के उपभोक्ता द्वितीयक उपभोक्ता को खाते हैं। इस प्रकार के उपभोक्ता द्वितीयक उपभोक्ता खाते हैं, तृतीयक उपभोक्ता कहलाते हैं, जैसे सर्प। सर्प किसे खाता है दोस्तों? मेंढक को खाता है। तो ये कैसा उपभोक्ता है दोस्तों? तृतीयक उपभोक्ता है दोस्तों। अपघटक, अपघटक क्या होते हैं दोस्तों? <coughs> मोस्ट इंपॉर्टेंट है आपके लिए अपघटक। तीसरा है दोस्तों अपघटक, ये सूक्ष्म जीव होते हैं। अपघटक कैसे होते हैं दोस्तों? ये सूक्ष्म जीव होते हैं जो पेड़ पौधे एवं जीव जंतुओं के मृत शरीर का अपघटन करके भोजन प्राप्त करते हैं। ये सूक्ष्म जीव होते हैं जो पेड़ पौधे एवं जीव जंतुओं के मृत शरीर का अपघटन करके भोजन प्राप्त करते हैं, अपघटक कहलाते हैं। ये सूक्ष्म जीव होते हैं दोस्तों अपघटक, जो पेड़ पौधे एवं जीव जंतुओं के मृत शरीर का अपघटन करके भोजन प्राप्त करते हैं।
दोस्तों, आपसे पूछे जाने वाले मोस्ट इंपोर्टेंट क्वेश्चन है दोस्तों। पहला क्वेश्चन है, वो कौन से पदार्थ है जो लंबे समय बाद भी अपवर अपरिवर्तित रहते हैं? वे कौन से पदार्थ हैं जो लंबे समय बाद भी अपरिवर्तित रहते हैं? आंसर है इसका दोस्तों, लंबे समय तक दूध की खाली थैलियाँ, दवा की खाली बोतलें, स्ट्रिप्स, टूटे जूते आदि अजैव निम्नकरणीय पदार्थ अपरिवर्तित रहते हैं। लंबे समय तक दूध की खाली थैलियाँ, दवा की खाली बोतलें, स्ट्रिप्स, टूटे जूते आदि अजैव निम्नकरणीय पदार्थ अपरिवर्तित रहते हैं दोस्तों। वे कौन से पदार्थ हैं जिनके स्वरूप व संरचना में परिवर्तन होता है? आपसे क्वेश्चन पूछा जाएगा, वे कौन से पदार्थ होते हैं जिनके स्वरूप व संरचना में परिवर्तन होता है? संदूषित भोजन, संदूषित भोजन, सब्जियों के छिलके, चाय का, चाय की उपयोग की गई पत्तियाँ, रद्दी कागज आदि पदार्थों की संरचना में परिवर्तन होते हैं। किन में परिवर्तन होते हैं दोस्तों? एक बार फिर से देख लीजिए। संदूषित भोजन, सब्जियों के छिलके, चाय की उपयोग की गई पत्तियाँ, रद्दी कागज आदि पदार्थों की संरचना में परिवर्तन होते हैं। जल जीवशाला बनाते समय, जल जीवशाला बनाते समय हमें किन बातों का ध्यान रखना चाहिए? जल जीवशाला बनाते समय हमें किन बातों का ध्यान रखना चाहिए दोस्तों? मछलियों को तैरने के लिए स्थान, क्या करना चाहिए दोस्तों? मछलियों को तैरने के लिए स्थान, शुद्ध व साफ जल, ऑक्सीजन एवं भोजन। क्या क्या होना चाहिए दोस्तों? मछलियों को तैरने के लिए स्थान, शुद्ध व साफ जल, ऑक्सीजन एवं भोजन। पोषी स्तर क्या है? एक आहार श्रृंखला का उदाहरण दीजिए तथा इसमें विभिन्न कोशी स्तर बताइए। कोशी स्तर क्या होता है? आहार श्रृंखला का उदाहरण दीजिए तथा एक विभिन्न कोशी स्तर बताइए। कोसी हरे, कोसी स्तर क्या होता है दोस्तों? हरे पौधे, पोषी स्तर हरे पौधे सौर ऊर्जा की सहायता की सहायता से अपना भोजन बनाते हैं। पोषी स्तर हरे पौधे सौर ऊर्जा की सहायता से अपना भोजन बनाते हैं। इन पौधों को शाकाहारी प्राणियों द्वारा खाया जाता है, जिन्हें मांसाहारी प्राणियों द्वारा भोजन के रूप में ग्रहण किया जाता है। इस प्रकार के संग इस प्रकार के खाद्य के आधार के अनुसार विभिन्न प्राणियों में एक श्रृंखला निर्मित होती है, जिसे आधार श्रृंखला कहते हैं। आहार श्रृंखला की प्रति कड़ी कोशिक स्तर कहते हैं। आहार श्रृंखला की प्रति एक कड़ी कोशी स्तर कहलाती है। फिर से देख लीजिए दोस्तों, कोशी क्या होता है। हरे पौधे सौर ऊर्जा की सहायता से अपना भोजन बनाते हैं। इन पौधों को शाकाहारी प्राणियों द्वारा खाया जाता है, जिन्हें मांसाहारी प्राणियों द्वारा भोजन के रूप में ग्रहण किया जाता है। इस प्रकार से खाद्य आहार के अनुसार विभिन्न प्राणियों में एक श्रृंखला निर्मित होती है, जिसे आहार श्रृंखला कहते हैं। आहार श्रृंखला की प्रत्येक एक कड़ी कोशी स्तर कहलाती है। देख लीजिए दोस्तों, घास है, घास को कौन खाते हैं दोस्तों? कीट। कीट को कौन खाता है? मेढक। ये एक श्रृंखला बन रही है दोस्तों। घास को कीट खाती है, कीट को मेढक खाता है, मेढक को सर्प खाता है, सर्पों को कौन खाता है दोस्तों? बाज खाता है। आहार श्रृंखला पांच पोषी स्तर आते हैं। आहार श्रृंखला में पांच पोषी स्तर आते हैं। कितने पोषी स्तर आते हैं दोस्तों? पांच पोषी स्तर आते हैं आहार श्रृंखला में। प्रथम प्रथम पोषी स्तर घास है, जो स्वयं पोषी है, उत्पादक कहलाती है। प्रथम पोषी स्तर घास है, जो स्वयं पोषी है और उत्पादक कहलाती है दोस्तों। द्वितीय पोषी क्या होता है दोस्तों? द्वितीय पोषी स्तर कीट है, जो शाकाहारी है, जो प्राथमिक उपभोक्ता कहलाती है। द्वितीय पोषी स्तर क्या है दोस्तों? कीट है, जो शाकाहारी है, जो प्राथमिक उपभोक्ता कहलाती है। तृतीय पोषी स्तर मेढक है दोस्तों। तृतीय पोषी स्तर मेढक है, जो मांसाहारी है और द्वितीयक उपभोक्ता कहलाता है। तृतीयक पोषी स्तर मेढक है, जो मांसाहारी है और द्वितीयक उपभोक्ता कहलाता है। चतुर्थ पोषी स्तर क्या है दोस्तों? सर्प है, जो मांसाहारी है, तृतीय उपभोक्ता कहलाता है। पंचपोषी स्तर क्या है दोस्तों? बाज है। पंचपोषी स्तर बाज है, जो मांसाहारी है, चतुर्थ उपभोक्ता कहलाता है।
<coughs> क्वेश्चन अगला है दोस्तों, परितंत्र में अपमार्जकों की क्या भूमिका है? परितंत्र में अपमार्जकों की क्या भूमिका है? आपसे प्रश्न पूछा जाएगा दोस्तों, परितंत्र में अपमार्जकों की क्या भूमिका है? परितंत्र में अपमार्जकों का साधन है जीवाणु तथा अन्य सूक्ष्म जीव एवं जीव जंतु अपमार्जकों का कार्य करते हैं। परितंत्र में अपमार्जकों का साधन है जीवाणु तथा अन्य सूक्ष्म जीव एवं जीव जंतु अपमार्जकों का कार्य करते हैं। ये पेड़ पौधे मृत शरीर पर आक्रमण कर जटिल कार्बनिक पदार्थों को सरल पदार्थों में बदल देते हैं। इस प्रकार कचरा, सब्जियों एवं फलों के छिलके, जंतु के मलमूत्र, पौधों के खराब अपमार्जकों द्वारा ही विघटित किया जाता है दोस्तों। एक बार फिर से देख लीजिए दोस्तों, परितंत्र में अपमार्जकों की क्या भूमिका है? परितंत्र में अपमार्जकों का साधन है जीवाणुओं तथा अन्य सूक्ष्म जीव एवं जीव जंतु अपमार्जकों का कार्य करते हैं। ये पेड़ पौधे मृत शरीर पर आक्रमण कर जटिल कार्बनिक पदार्थों को सरल पदार्थों में बदल देते हैं। इस प्रकार कचरा, सब्जियों एवं फलों के छिलके, जंतुओं एवं मलमूत्र पौधों के खराब अपमार्जकों द्वारा ही विघटित कर देते हैं। कोई अगला क्वेश्चन है दोस्तों, एक परितंत्र कम से कम कितना छोटा हो सकता है? क्वेश्चन आपसे पूछा जाएगा दोस्तों, एक परितंत्र कम से कम कितना छोटा हो सकता है? पानी की एक बूंद जैसा। एक परितंत्र कितना छोटा हो सकता है दोस्तों? एक पानी की बूंद जैसा। बूंद कितनी सी होती है जो दोस्तों? छोटी सी बिल्कुल। दो प्राणी प्लावकों के नाम लिखो। दो प्राणी प्लावकों के नाम लिखो। डेफनिया, साइक्लोप्स। कौन कौन से हैं दोस्तों? डेफनिया और साइक्लोप्स। जीवमंडल को किस रूप में माना जाता है? जीवमंडल को किस रूप में माना जाता है? जीवमंडल को किस रूप में माना जाता है? जीवमंडल को सबसे बड़े परितंत्र के रूप में माना जाता है। जीवमंडल को किस रूप में माना जाता है दोस्तों? जीवमंडल को सबसे बड़े परितंत्र के रूप में माना जाता है। ओजोन परत की क्षति का प्रमुख कारण क्या है? क्वेश्चन मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है दोस्तों। ओजोन परत की क्षति का प्रमुख कारण क्या है? क्या है दोस्तों इसका answer? C F C. C F C gas होती है दोस्तों, ये फ्रिज से निकलती है और ओजोन परत के लिए बहुत हानिकारक होती है दोस्तों। इसे कहते हैं क्लोरोफ्लोरोकार्बन।
ओजोन परत की क्षति का प्रमुख कारण क्या है दोस्तों? फ्रिज से निकलने वाली सीएफसी गैस, क्लोरोफ्लोरोकार्बन। स्वपोषी व परपोषी में अंतर मोस्ट इंपॉर्टेंट है दोस्तों, 2021 में आएगा ये, आप जरूर पढ़ना है आपको। स्वपोषी एवं परपोषी में अंतर यदि आपको कहीं नहीं समझ में आए तो हमें कमेंट करिएगा दोस्तों। जितना ज़्यादा आप कमेंट करेंगे उतना ही ज़्यादा हम आपको समझा पाएंगे दोस्तों। तो आप ज़्यादा से ज़्यादा कमेंट करते रहिए, जो ना समझ में आए आप हमें कमेंट करिए, हम आपको बताएंगे उस बारे में दोस्तों। हम आपको एक अलग से वीडियो बनाएंगे, जो आपको नहीं समझ में आएगा उस हर एक पॉइंट को अलग-अलग समझाएंगे दोस्तों। स्वपोषी क्या होते हैं दोस्तों? स्वपोषी एवं परपोषी में अंतर। स्वपोषी ये अपना भोजन सूर्य की प्रकाश की उपस्थिति में स्वयं बनाते हैं। स्वपोषी क्या करते हैं दोस्तों? ये अपना भोजन सूर्य के प्रकाश की उपस्थिति में स्वयं बना लेते हैं। ये सौर ऊर्जा की रासायनिक ऊर्जा में बदलते हैं। ये सौर ऊर्जा को रासायनिक ऊर्जा में बदलते हैं। ये क्या करते हैं दोस्तों? ये सौर ऊर्जा को रासायनिक ऊर्जा में बदलते हैं। इन्हें उत्पादक कहते हैं। इन्हें क्या कहते हैं दोस्तों? इन्हें उत्पादक कहते हैं। परपोषी क्या होते हैं दोस्तों? ये अपना भोजन प्रत्यक्ष या परोक्ष रूप से स्वपोषी से प्राप्त करते हैं। ये अपना भोजन प्रत्यक्ष या परोक्ष रूप से स्वपोषी से प्राप्त करते हैं। यह सौर ऊर्जा को रासायनिक ऊर्जा में नहीं बदलते। ये क्या करते हैं दोस्तों? ये सौर ऊर्जा को रासायनिक ऊर्जा में नहीं बदलते। इन्हें उपभोक्ता कहते हैं। इन्हें क्या कहते हैं दोस्तों? उपभोक्ता कहते हैं। मोस्ट इंपॉर्टेंट अंतर है दोस्तों, उत्पादक और उपभोक्ता में क्या अंतर है दोस्तों? इंपॉर्टेंट है दोस्तों बोर्ड एग्जाम के लिए, उत्पादक एवं उपभोक्ता में क्या अंतर है। उत्पादक क्या होते हैं दोस्तों? ये सूर्य के प्रकाश की उपस्थिति में पर्णहरिम द्वारा अपना भोजन स्वयं बनाते हैं। उत्पादक क्या होते हैं दोस्तों? ये सूर्य के प्रकाश की उपस्थिति में पर्णहरिम द्वारा अपना भोजन स्वयं बना सकते हैं। ये सौर ऊर्जा को रासायनिक ऊर्जा में बदलते हैं। ये क्या करते हैं दोस्तों? ये सौर ऊर्जा को रासायनिक ऊर्जा में बदलते हैं। ये एक ही प्रकार के होते हैं। उत्पादक कैसे होते हैं दोस्तों? ये एक ही प्रकार के होते हैं। उपभोक्ता, उपभोक्ता क्या होते हैं दोस्तों? ये अपना भोजन स्वयं नहीं बना सकते हैं, ये पौधों से प्राप्त ऊर्जा का उपयोग करते हैं। ये अपना भोजन, उपभोक्ता जो होते हैं ये अपना भोजन स्वयं नहीं बना सकते, ये पौधों से प्राप्त ऊर्जा का प्रयोग करते हैं। यह प्राथमिक, द्वितीयक व तृतीयक हो सकते हैं। ये कितने प्रकार से हो सकते हैं दोस्तों? प्रथम, द्वितीयक और तृतीयक हो सकते हैं।
जैव निम्नकरणीय तथा अजैव निम्नकरणीय प्रदूषण क्या है? मोस्ट इंपॉर्टेंट टॉपिक है दोस्तों, पूछा जाएगा आपसे पेपरों में। जैवकरणीय, जैव निम्नकरणीय तथा अजैव निम्नकरणीय प्रदूषण क्या है? जैव निम्नकरणीय प्रदूषण क्या है? यह स्वच्छ सूक्ष्म जीवों द्वारा अपघटित हो जाते हैं। जैव निम्नकरणीय प्रदूषण ये सूक्ष्म जीवों द्वारा अपघटित हो जाते हैं। इनका चक्रीय इनका चक्रीयकरणीय संभव है। इनका चक्रीयकरणीय संभव है। ये अत्यधिक मात्रा में उत्पन्न होते हैं। अजैवकरणीय प्रदूषण अजैवकरणीय प्रदूषण ये सूक्ष्म अपघटित हैं। ये कैसे हैं दोस्तों? ये सूक्ष्म अपघटित हैं। इनका चक्रीकरण संभव नहीं हो सकता। इनका क्या हो, नहीं हो सकता दोस्तों? चक्रीकरण संभव नहीं हो सकता। ये कम मात्रा में होते हैं। ये कैसे होते हैं दोस्तों? कम मात्रा में होते हैं। यदि दोस्तों आपको वीडियो अच्छा लगा हो तो वीडियो को लाइक कीजिएगा, चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा, बेल आइकन को ऑन कर दीजिएगा। और यदि आपको कहीं भी किसी भी टॉपिक पे यदि कुछ नहीं समझ में आ रहा बोर्ड एग्जाम से रिलेटेड, तो आप हमें कमेंट कर सकते हैं दोस्तों, हम आपको बताने की पूरी कोशिश करेंगे। वीडियो देखने के लिए धन्यवाद। और नेक्स्ट वीडियो दोस्तों अगला चैप्टर आएगा हमारा, तो यदि आपने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा, बेल आइकन को ऑन कर लीजिएगा। Thanks for watching.